जलेबी की तरह गोल गोल ये है पहाड़ी डिश सेल। तो चलिए देखते हैं मैंने इसे किस तरह से बनाया। बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं ये। और ये है चावल का आटा। तो यहाँ पर मोटे जो चावल होते हैं सफ़ेद वाले, उसका आटा लिया है दो कप और उसमें डाला है एक चौथाई कप सूजी और इसमें मैं डालूँगी सॉफ्टनेस के लिए एक चम्मच घी। तो यहाँ पर घी डाल के इसको अच्छे से इस आटे को मोयन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ मोयन। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको गूँध लेंगे। देखिए मैंने गीला आटा हो जाता है ना, उसी तरह इसको गूँध के रख लिया है और ढक के एक घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। अब आटा अच्छे से यहाँ पर फूल चुका है तो इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा चीनी और इसको फुलाने के लिए मैं बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा और इन सबको यहाँ पर कर लेंगे मिक्स। तो यहाँ पर कर लिया है मिक्स। आप बिना चीनी के भी इसे बना सकते हैं और सॉफ्टनेस के लिए मैंने यहाँ पर दूध का इस्तेमाल किया है और इस तरह जैसे जलेबी का आटा बनाते हैं उसी तरह इसको अच्छे से फेंट लेना है। और यहाँ पर तेल गरम हो चुका है और इसमें डाल देंगे हम जलेबी के आकार की ही तरह सेल और जैसे ये ऊपर से हो जाएगा तो नीचे से भी इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मेरे तैयार हो चुके हैं गर्मा गर्म सेल। नेपाली में इसे सेल रोटी भी कहते हैं। तो ये बनके तैयार हो चुकी है मेरे सेल। और आप इसी भी किसी भी तीखी सब्ज़ी के साथ सर्व करिए या ऐसे ही खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।